हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UP NHM नर्स भर्ती 2023। दोस्तों, यूपी एनएचएम की तरफ से 17,291 पदों पर nursing ANM pharmacist lab technician की दोस्तों भर्ती निकाली गई है। काफ़ी लंबे समय के बाद दोस्तों दो पोजीशन का रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। दोस्तों अक्टूबर के लास्ट में जो है फार्मासिस्ट का यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है, मैंने वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे दी है। अब दोस्तों बता दें तो 8 नवंबर को जो है शाम को एएनएम का रिजल्ट आ चुका है। अगर आपने एएनएम का रिजल्ट नहीं देखा है तो चैनल पर वीडियो मिल जाएगी, जाके देख लेना। दोस्तों बता दें एएनएम का रिजल्ट आ चुका है और जब से यहाँ पे एएनएम का रिजल्ट आया है मेरे पास से बहुत सारे कमेंट आ रहे कि सर कितने नंबर वालों का सिलेक्शन यहाँ पे हो चुका है, तो एएनएम का कितने नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, इन सभी की जानकारी देंगे। बाकी अगर आप लोगों का सिलेक्शन हो चुका है तो आप लोग जो है अपना प्रोग्राम बताइएगा और कैटेगरी आप लोग बताइए और आप लोग मार्क्स बताइए, यानी कि आपके कितने मार्क्स हैं कैटेगरी वाइज जो है आप मुझे बताओ और आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है आप मुझे बताओ, क्योंकि मुझे कट ऑफ बनानी है और कट ऑफ की वीडियो बहुत ही जल्द आएगी, जितने जल्दी आप लोग कमेंट करोगे। तो अगर आप लोगों का सिलेक्शन हो चुका है तो कैटेगरी के साथ जो है आप लोग अपना मार्क्स बताओ और बताओ कि I am selected. और अगर आपका आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो भी आप लोग जो है कैटेगरी वाइज अपना मार्क्स मुझे शेयर कर दो। कट ऑफ की वीडियो बनानी है, क्लियर है। तो एएनएम का कितने नंबर पर सिलेक्शन हुआ है मैं आपको जानकारी दूंगा, जो आप लोगों ने कमेंट किया है उसी के थ्रू मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। बाकी स्पेशल वीडियो कट ऑफ की जो है बहुत ही जल्द आएगी कि एएनएम की कट ऑफ कितनी गई है। ईडब्ल्यूएस का 41 मार्क्स है, इनका सिलेक्शन हो चुका है, इसकी भी जानकारी देंगे। ओबीसी 47 मार्क्स सिलेक्शन नहीं हुआ है। 59, 60, 61 मार्क्स का यहाँ पे सिलेक्शन हो चुका है सभी प्रोग्राम में, क्लियर। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले कमेंट पर, जिन्होंने यहाँ पे कमेंट किया है उसके थ्रू मैं आपको जानकारी दूंगा कि कितने नंबर थे सिलेक्शन नहीं हुआ है और कितने नंबर है जिनका सिलेक्शन हो चुका है। तो अगर आप लोगों ने जो है एएनएम का एग्जाम दिया था यूपी एनएचएम, तो यह स्पेशल वीडियो आप सभी लोगों के लिए है। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले यूपी एनएचएम के ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो Uttar Pradesh national health mission UP NHM की ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन दिया था यूट्यूब चैनल के माध्यम से, जैसे ही इसका रिजल्ट आया था पाँच मिनट के अंदर ही मैंने आपको अपडेट कर दिया था। National health mission, department of health and family welfare, government of UP, UP NHM की दोस्तों अपडेट वाली पेज है और इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आ सकते हैं।
इस पेज पर आओगे तो फार्मासिस्ट का देख सकते हो आप लोग दोस्तों। बता दें फार्मासिस्ट जो है, फार्मासिस्ट जो है ये जो आप लोग देख रहे हो ना फार्मासिस्ट एलोपैथिक पोजीशन, इसका कट ऑफ दोस्तों एएनएम से ज़्यादा गया है और एएनएम का जो कट ऑफ है फार्मासिस्ट से जो है कम गया है, क्योंकि एएनएम में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी थी और फार्मासिस्ट में जो है बहुत ही कम वैकेंसी थी। एएनएम की कट ऑफ जो है फार्मासिस्ट से कम गई है और फार्मासिस्ट की जो कट ऑफ है एएनएम से ज़्यादा गई है, नो डाउट। अभी देखिए हम सबसे पहले बात करेंगे एएनएम के बारे में। यह स्पेशल वीडियो एएनएम के लिए है, तो अभी आपने एएनएम का रिजल्ट नहीं देखा है तो एएनएम का रिजल्ट आप लोग देख लो। कैसे देखोगे, आपको क्या करना है, एक पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। जैसे आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करोगे तो वहाँ पे पीडीएफ के ऊपर जो है सर्च सर्च बॉक्स का ऑप्शन होगा या एक सर्च बार का ऑप्शन होगा। मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, डाउनलोड हो जाने दो। देखिए पीडीएफ जो है डाउनलोड होने वाला है। 2.52 एमबी का दोस्तों पीडीएफ है और इस तरीके से काफ़ी 157 पेज का पीडीएफ है, ओपन हो चुका है। जैसे आपके स्मार्टफोन में इस तरीके से पीडीएफ ओपन हो जाएगा। अब 157 पेज का पीडीएफ है तो आपको दो सेकंड के अंदर जो है रिजल्ट जो है देखना है। तो क्या करिएगा, यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर दिया गया है, एप्लीकेशन नेम दिया गया है, फादर नेम दिया गया है, आपकी कैटेगरी दी गई है और रिमार्क्स दिया गया है। वैसे जो शॉर्ट लिस्टेड हैं उन्हीं की लिस्ट दोस्तों जारी की गई है, नो डाउट। अब आप लोग देखिए ध्यान से, यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन है, इस पे जाना है आपको। जैसे आप लोग जाओगे बस आपको एप्लीकेशन नंबर देना है, जो आपका एप्लीकेशन नंबर है। एनएचएम यूपी करके तो ऐसे शो करेगा सर, एनएचएम एमपी करके शो कर रहा है, एनएचएम एमपी इस तरीके से। फिर आप लोगों का मान के चलो कि जो है रजिस्ट्रेशन नंबर है वन वन नाइन एट और फोर वन एट, ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है। बस इस तरीके से आपको सर्च बार में जाके, जो सर्च बार है या सर्च बॉक्स है उस पर जाके आपको अपना एप्लीकेशन नंबर इस तरीके से डाल के बस आपको सर्च करना। जैसे आप लोग सर्च करोगे दो सेकंड के अंदर आपका अगर इस लिस्ट में नाम है तो इस तरीके से हाईलाइट करके आपके सामने जो है पेज आ जाएगी, जस्ट आ जाएगी, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो ढूंढना आपको नहीं पड़ेगा, दो सेकंड के अंदर इस तरीके से आप लोग रिजल्ट यहाँ पे देख पाएंगे। अब जल्दी से जाके देखो, अगर इस लिस्ट में नाम है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कर देना, अगर इस लिस्ट में नाम नहीं है तो भी आप लोग मुझे कैटेगरी वाइज जो है अपना मार्क्स बता दो। कट ऑफ की वीडियो बनानी है, बहुत ही जल्द कट ऑफ की वीडियो आएगी। चलिए अब देख लेते हैं किनका किनका सिलेक्शन किस नंबर पर हुआ है। देखिए दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, सर सर मेरा 48 मार्क्स था बट नहीं हुआ, कट ऑफ कितना गया है ओबीसी में। तो कट ऑफ जो है बहुत ही जल्दी आएगा, सौम्या जी थोड़ा वेट करिए, है ना। तो यहाँ पे देखिए इनका 48 मार्क्स था, सिलेक्शन नहीं हुआ है।
बाकी वेटिंग लिस्ट आएगी, टेंशन मत लेना। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है मैं उनके लिए एक वीडियो बनाऊंगा, वेटिंग लिस्ट भी आएगी, तो आप लोग टेंशन मत लो। ओबीसी में मेरा 48 था बट नहीं हुआ है, तो देखिए इनका ओबीसी में 48 मार्क्स था लेकिन सिलेक्शन फिलहाल नहीं हुआ है और ये एएनएम की बात हो रही है। क्लियर हो चुका है। चलिए अब आगे बात करते हैं। Sir I am selected in all program, तो यहाँ पे देखिए I am selected और यहाँ पे आप लोग देखिए पूजा त्रिपाठी जी हैं और इनका जो है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है, तो E W S category 41 marks था, इनका सिलेक्शन हो चुका है। क्लियर है। तो ई डब्ल्यू एस में जिनका 41 था, 42 था, 43 है, तो उनका सिलेक्शन यहाँ पे हो चुका है, पूजा त्रिपाठी जी। क्लियर है। तो ये त्रिपाठी जी हैं, इनका सिलेक्शन हो चुका है, आपको बधाई हो। और जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके लिए स्पेशल वीडियो आएगी, टेंशन मत लेना। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पे आप लोग देखिए, ये आप लोग देखिए पूजा सिंह, सर तीनों प्रोग्राम में शॉर्ट लिस्टेड हूँ, मैटरनल हेल्थ, आरबीएसके और 15 फाइनेंस कमीशन। तो इनका तीनों प्रोग्राम में जो है सिलेक्शन हो चुका है। नंबर 1 प्रोग्राम है N U H M, N U H M, number 2 है आरबीएसके और मैटरनल हेल्थ, नहीं इनका एन यू एच एम में नहीं हुआ है, माफ़ी चाहता हूँ, इनका मैटरनल हेल्थ में हुआ है और आरबीएसके में हुआ है और 15 फाइनेंस कमीशन में हुआ है। क्लियर है जी हाँ। तो यहाँ पे देखिए नंबर 1 मैटरनल हेल्थ में हुआ है, फिर आरबीएसके में हुआ है और 15 फाइनेंस कमीशन में हुआ है और इनका सिलेक्शन हो चुका है पूजा सिंह। अब इनके मार्क्स यहाँ पे देखते हैं तो इनके मार्क्स हैं 59, 63 और 60। तो 59, 60 और 63 इनके मार्क्स थे और इनका जो है तीन प्रोग्राम में जो है हो चुका है सिलेक्शन। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखिए ओबीसी एनयूएचएम 47 मार्क्स से नहीं हुआ है, तो ओबीसी एनयूएचएम 47 मार्क्स फिलहाल इनका भी नहीं हुआ है। और इसके बाद दोस्तों आप लोग देखिए मेरा जो है एससी में 43 था, 15 फाइनेंस में 35 था, 31 और 37 एससी कैटेगरी नहीं हुआ सर, क्या और लिस्ट आएगी? तो और लिस्ट आएगी, टेंशन मत लेना। जी हाँ, टेंशन मत लेना, और लिस्ट आएगी, वेटिंग लिस्ट यहाँ पे आएगी, वेटिंग लिस्ट आपको रखा जाएगा और वेटिंग लिस्ट यहाँ पे 100% क्लियर होगी। तो उसके लिए मैं अलग से आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। अभी आप लोग अपना मार्क्स मुझे बताओ, कट ऑफ की वीडियो बनानी है और कट ऑफ आप लोग देख लेना, उसके बाद आइडिया लगाना, वेटिंग लिस्ट की भी कट ऑफ आएगी। क्लियर है जी हाँ। बाकी अभी आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए आगे देखते हैं। देखिए दोस्तों इनका जो है ओबीसी में 43 मार्क्स था, सिलेक्शन नहीं हुआ है। अब जो ओबीसी में 47 मार्क्स है उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो 43 का कैसे सिलेक्शन हो जाएगा? तो ओबीसी में इनका 43 था, सिलेक्शन नहीं हुआ है, ओबीसी में 47 सिलेक्शन नहीं हुआ है। और देखिए सर मेरा 45 एनयूएचएम, एनयूएचएम ओबीसी में नाम नहीं है, तो 45 ओबीसी, 47 ओबीसी, 43 ओबीसी सिलेक्शन यहाँ पे नहीं हुआ है। क्लियर है जी हाँ।
तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो ओबीसी 47 सिलेक्शन नहीं हुआ फिलहाल। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए आप लोग जो है मुझे जल्दी से कमेंट कर दो, कोई इसमें डाउट नहीं है, कोई इसमें जो है आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। कैटेगरी वाइज जो है आप लोग अपना मार्क्स मुझे शेयर कर दो, और अगर आप लोगों का सिलेक्शन हो चुका है तो आगे आपको जो है कमेंट बॉक्स में ही सिलेक्टेड जो है लिखना है, तभी मुझे पता चलेगा जिनका सिलेक्शन हुआ है। तो जो सिलेक्टेड हैं वे लोग जो हैं क्या करिए, सिलेक्टेड उसके आगे अपनी कैटेगरी और मार्क्स मुझे बता दो। कट ऑफ की वीडियो आएगी, बाकी जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके लिए भी स्पेशल वीडियो आ रही है। धन्यवाद।